नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से ZxNews में। दोस्तों, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर ताइवान से निकलकर सामने आ रही है। जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया था कि ताइवान का एक F sixteen fighter jet न जाने कैसे दो मिनट में ही F sixteen radar से गायब हो जाता है। हालांकि वो एक फाइटर जेट क्रैश हुआ था या फिर चाइनीज मिलिट्री का एक निशाना बनाया गया है या फिर उस फाइटर जेट के साथ क्या हुआ है, चौबीस घंटे बीत गए हैं, अभी भी उस फाइटर जेट का कोई भी पता नहीं लग सका है। हालांकि दोस्तों, दो मिनट में फाइटर जेट का गायब हो जाना बहुत ही रहस्य रहस्यमयी घटना है और इस रहस्यमयी घटना को जानने के लिए अब ताइवान की सेना ने हरकतें करना शुरू कर दिया है। दोस्तों, ताइवान के डिफेंस फोर्सेस का कहना है कि उन्होंने एक सौ चालीस F sixteen fighter jet Taiwan के ग्राउंडेड कर दिए गए हैं और उसी के साथ अब, अब ताइवान के F sixteen को जांचा जाएगा कि आखिरकार उनमें क्या कमियां हैं जिन कारणों से ये हादसा हुआ है। हालांकि अभी भी ये एक साफ नहीं हुआ है कि आखिरकार वो फाइटर जेट कहां गया है। चौबीस घंटे से भी ज्यादा का समय हो गया है, तलाश जारी है। लेकिन दोस्तों, यहां पर ताइवान का F sixteen America F sixteen पर सबसे ज्यादा भरोसा करता था पहले के दशकों में। हालांकि ये फाइटर जेट बहुत पुराना नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी ये F sixteen ताइवान को जो मिला हुआ है बहुत एडवांस है एज कंपेयर टू अगर इसे कंपेयर किया जाए तुर्की और पाकिस्तान के फाइटर जेटों से। लेकिन दोस्तों, इस फाइटर जेट को अपग्रेड अपग्रेड करने पर भी ताइवान की सेना काम कर रही थी और छियासठ नए F sixteen लेने के बारे में भी ताइवान की सेना अमेरिका से बात कर सकी कर रही थी। और इसी के साथ आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अगर अब ये जो F sixteen अगर किसी तकनीकी खामियों के कारण अगर नीचे गिरा है या फिर कोई पायलट की कमी थी तो इसके बारे में अभी ताइवान की सेना पता लगाएगी। लेकिन अगर इसमें तकनीकी खामियां हैं तो छियासठ फाइटर जेट जो ताइवान लेना चाहता था अमेरिका से, उसके ऊपर रोक लग सकती है। लेकिन दोस्तों, अभी भी ये एक घटना का रहस्यमयी घटना का अभी पूरा पता लगना बाकी है। लेकिन यहां पर एक सौ चालीस से भी ज्यादा फाइटर जेट अब यहां पर उतार दिए गए हैं और इसी के साथ इनके कारणों का पता लगाया जा रहा है। दोस्तों, ताइवान की सेना का कहना है कि उसने इस साल चाइनीज एक इन्वेजन को रोकने के लिए अपने फाइटर जेटों के ऊपर नौ सौ मिलियन डॉलर से भी ज्यादा का खर्चा कर दिया है और इतने भारी भरकम खर्चे के बाद भी ताइवान का F sixteen गिरा है तो इससे ताइवान की सेना काफी सदमे में है। हालांकि ताइवान के लिए एक एक पायलट बहुत कीमती है और उसी की कड़ी में ये चौवालीस वर्षीय जो एक पायलट था छियांग, इस छियांग पायलट को खोने से ताइवान बहुत सदमे में है कि आखिरकार उसके इस, इस तरह से पायलट खोते रहे और फाइटर जेट का अगर खोते रहे तो ये ताइवान के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा।
ताइवान के एक सौ चालीस फाइटर जेट F sixteen है और ये ताइवान की जो फाइटिंग की एक एयरफोर्स की एक जो ताकत है उसकी आधी ताकत ताइवान के F sixteen ही है, जिन कारणों से आप समझ सकते हैं कि ताइवान के लिए F sixteen कितना जरूरी है। दोस्तों यहां पर अभी भी एक संशय बना हुआ है और चीन के ऊपर उंगलियां एक बार फिर से खड़ी हुई हैं, लेकिन एक्सपर्ट्स का यह भी मानना है कि ताइवान के जो पायलट हैं उन्हें ज्यादा experience F sixteen fighter jet उड़ाने का दिन के समय का ही है और उनके पास इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है कि वो रात में F sixteen fighter jet उड़ा सकें और इन कारणों से भी इस फाइटर जेट के क्रैश होने की बातें सामने आ रही हैं। लेकिन इन बातों पर अभी भी पूरी संशय बना हुआ है कि आखिरकार किस तरीके से ये फाइटर जेट क्रैश हुआ है और आखिरकार ये गया है तो आखिरकार गया कहाँ है। तो वहीं दोस्तों इस रिपोर्ट में सिर्फ इतना ही था।